नमस्कर दोस्तों स्वागत है आपका PharmaRox की यूटूब एज़ियो किसने चनल में तो आज की वीडियो लेक्चर में हम ऐसे हेल्थ प्रॉब्लेम और उसके सॉल्यूशन के बारे में बात करेंगे जैसे की मूँ में छाले होना तो यहाँ पर जो हम यह डायग्राम में देख रहे हैं इस तरह से आपके माउथ के अंदर जो हो अलसर फॉर्म हो रहा है और यह माउथ हलसर जो लंबे समय तक रहता है और यह जो अलसर है वो ठीक नहीं हो रहा है लंबे समय से आपके पेट में इस तरह से जो है वो अलसर है उसके करण काफी जदा कॉम्प्लिकेशन हो रहे है तो यह जो प्रॉब्लम है उसको स्वाल करने वाली बहुत अच्छे टाबलेट के बारे में हम सिखेंगे आज की विडियो लेक्चर में कि जिसका नाम है रिबाजन टाबलेट तो यह सब टॉपिक्स हम उसके कवर करेंग रहे है वर्निंग क्या रहेगी कि कौनसे कंडिशन में हम उसको यूज नहीं कर सकते है और ड्रग ड्रग इंटरेक्शन से इससरा से टोटल दस चैप्टर की हम डिटेल स्टेरी करेंगे तो सरुवात करते हैं पहले चैप्टर से उसका बेजिक जानते है तो यह ऐसे गलास क में है या फिर बॉडि के किसी भी जगा पर आपको अलसर हो रहा है तो वो अलसर को ठीक करने के लिए यह मेडिकेशन यूज की जा सकती है तो उसका ब्राड नेम जो है वो है रिबा जैन और सॉल्ट कंटेंड की हम बात करें तो रिबा में पाइड जो है उसके अंदर रहा pharmaceutical कंटी है कि जिसकी head office मुंबई में है तो यूज हम देखे तो जो अलसर होते हैं कि चाहे आपके mouth में अलसर हो रहा है आपके पेट में अलसर हो रहा है आपकी isophagus में अलसर है कही पे भी अलसर है बाड़ी के अंदर कि जो पूरा हम gastro-intestinal track कहते हैं कि जिसको हम GI track कहते हैं क आपके mouth से लेकर एनस तक के कही बेबी अलसर है तो उसको ठीक करने के लिए ये medication को prescribe की जा सकती है फिर जो mucosal protection मतलब कि जो mucos membrane होता है mucos layer होता है पूरा हमारी skin का internal organs के तो उसको protect करने के लिए प्याप्टिक अलसर के लिए gastritis है mouth ulcer या फिर जो back edge disease हम कहते हैं तो killing process जो होते है कि उसको जो ठीक होता है वो process को fast करने में ये medication जो वो मदद करती है तो चाहे S-pylor के कारण हुआ ulcer हो कि जो आपके duodenum में है या फिर आपके stomach के अंदर है या फिर किसी भी तरह से हुआ ulcer के जो gastritis के form में भी कनोट होता है कि जिसके करन सूजन आ जाती है पूरे stomach के अंदर और damage होती है आपके stomach के lining तो ये सभी को ठीक करने के लिए ये medication को हम दे सकते हैं तो यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि अब हमारी book available है टीसिस और ट्रीटमेंट बीमारिया और उनका उपचार तो ये book को आप पर्चेस कर सकते हैं तो ये book को पर्चेस करने के लिए आप ये जो number है उस पे whatsapp जो है वो कर सकते हैं तो ये book को order करने के लिए ज़र prescription based medication है film coated tablet रहेगी तो यहाँ पर मैं आपको highlight करके proper सही से सब दिखाता हूँ तो एक tablet जो है वो 100 mg के strength में रहेगी film coated tablet है titanium dioxide उसके इंदर कलर रहेगा यहाँ पर manufacturers की detail यहाँ पर दी गई है कोसन यह है कि जब भी आपको उसको retail में बैचते है तो बीना prescription उसको ना बेचे आरेमपी का जो prescription होता है उनके साथ ही retail में बेचे जाती है बच्चों से दूर रखनी है store करना है cool and dry place पे और physician के direction के according to जो है उसको use करना होता है आगे जानते हैं उसके बारे में कुछ और detail तो strip packing में available है और एक pack के अंदर total 10 tablet available होती है अब उसके mechanism आप अच्चे से समझो तो ये medication जो हमारी body में जहाँ ulcer हुआ है वहा protective prostaglandin के synthesis को stimulate करती है तो क्या होता है कि ये जो protective prostaglandin है उसका synthesis stimulate होने से मनले कि वो faster होने से healing की जो process है वो भी fast होती है उसकी quality भी improve होती है मनले कि जो healing का process है वो fast भी होता है और वो काफी अच्छी quality के साथ जो हो faster healing होती है तो उससे क्या होता है कि जो happy भी ulcer हुआ है वो फटाफ़ ठीक होने लगता है और कम समय में काफी अच्छा healing process जो है वो देखना के मिलता कि अगर कोई ये riba zen tablet को use करता है तो dose की हम बात करें तो जो उसका adult dose है वो है 100 mg दिन में 3 बार मतलब कि ये जो एक tablet है वो दिन में 3 बार patient use कर सकता है और हर एक dose के बीच में at least 6 से लेकर 8 गंटे का time interval जो हो रखना ज़रूरी है high dose में उसको use ना करें मलब कि यहाँ पे जो dose हो गया 100 mg दिन में 3 बार मलब कि maximum dose हो गया उसका 300 mg पर दे तो उससे ज़्यादा उसको use ना करें वरना side effects और ज़्यादा बढ़ सकती है latest price हम देखे डिसेंबर के according तो वो price हो जाएगी 137 रूपीज और 50 पैसा so on an average हम देखे तो एक tablet की price around होगी आपकी 13.75 रूपीज मलब की मोटा मोटा 14 रूपीज में आपको यह जो tablet जो हो पड़ती है तो यावे मैं फिर से reminder देना चाहूँगा आपको कि हमारी book जो हो जरूर से आप purchase कर सकते हैं जिसके अंदर आप बहुत सारी बीमारियों के बारे में सिखेंगे और उनके उपचार के बारे में सिखेंगे को डाउनलोड कर सकते हैं आगे समझते हैं उसके कुछ side effect जैसे की dizziness, fatigue, dry mouth, constipation and skin rashes मतलब कि यह जो medications अगर कोई लेता है तो आपको ऐसा फिल हो सकता है कि आपका गला सूख रहा है constipation जैसा आप फिल कर सकते हैं, कमजोरी जैसा फिल होता है, dizziness जैसा फिल होता है और skin के उपर rashes बनना, कुछ और side effect हम देखे तो भूग कम हो जाना, nausea omitting, diarrhea होते सकते कुछ लोगों को itching या फिर जो taste है वो बदल जाता है mouth में ऐसा आप फिल कर सकते हैं warning हम देखे तो अगर आपको यह जो medication का, जो salt content है, या फिर उसके जो ingredient है, उसकी allergy है तो use ना करे या फिर past में यह medication लेने से कोई allergic reactions होई थी, तो use ना करे, अगर आपकी kidney पे असर है या फिर आपका liver खराब है, तो यह जो medication को use ना करे, pregnancy period में उसको use ना करे, breastfeeding period, बच्चों को नहीं दी जाती और अगर आप alcohol ले रहे हैं, तो यह जो tablet है, उसको कभी भी use ना करे pregnancy category हम देखे तो उसकी C है, तो pregnancy के दौरान यह medication जो अनसेफ है, तो एक बार आपके gynecologist है, उसको जरूर से consult करे, अगर आपको mouth ulcer या फिर ulcer के problem है, तो आपको safe medication prescribe करेंगे, pregnancy के दौरान, बच यह जो ribas and tablet है, वो pregnancy में use नहीं करते drug-drug interactions देखे, तो जो non-steroidal anti-inflammatory drugs है, जैसे के diclofenac है, select oxy भे, उसके साथ यह drug-drug interactions करते हैं, तो कभी भी ribas and tablet के साथ combination में ये medication को use ना करें, तो अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा है, तो आपको मेरा ये वीडियो भी जरूर से अच्छा लगा है, जहापे भी आप क्लिक करके, काफी अच्छे knowledge गेन कर सकते हैं, अलग-लग बीमारियों के बारे में, उनके उप्चार के बारे में और दवायों के बारे में, साथ ही ऐसे ही informative वीडियो के लिए आप हमारे चैनल को जरूर से subscribe करें, so good luck and all the best.